आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन है भौतिक नियतांक किसे कहते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे देखना है कि हमारा जो है भौतिक नियतांक क्या होता है। तो भौतिक नियतांक, तो हमारा भौतिक नियतांक जो है हमारी ऐसी भौतिक राशि होती है, ऐसी भौतिक राशि होती है जो प्रकृति में हमारी जो है प्रकृति में सार्वत्रिक होती है। प्रकृति में सार्वत्रिक होने का मतलब प्रकृति में हर जगह पाई जाती है और जो हमारा जो है समय के साथ जो है परिवर्तित नहीं हो, समय के साथ जो है, समय के साथ अपरिवर्तनशील हो, समय के साथ अपरिवर्तनशील हो। अपरिवर्तनशील होने का ये मतलब है नियत हो। तो बेटा बेसिकली हमारा जो है भौतिक नियतांक जो है ये भी हमारी एक तरह से भौतिक राशि होती है जो प्रकृति में जो है सार्वत्रिक होती है और समय के साथ अपरिवर्तनशील होती है, मीन्स हमारी नियत होती है। अब अगर हम एग्जाम्पल की बात करें, एग्जाम्पल की बात करें जैसे हमारा जो प्रकाश का वेग होता है इसको जनरली हम यहाँ पे सी से डिनोट करते हैं। सी इक्वल टू कितना होता है हमारा थ्री इंटू टेन की पावर जो है एट मीटर पर सेकंड है। अब ये हर जगह हमारा जो है ये नियत रहेगी, ये वैल्यू फिक्स होगी। ये एक हमारा जो है प्रकाश का वेग एक तरीके से भौतिक राशि ही है जिसका वेग हमारा हर जगह नियत रहेगा। अब एक और राश-, राशि आती है, हम जब ग्रेविटेशनल वाला चैप्टर पढ़ते हैं ग्रेविटेशनल का, उसमें सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक आता है जिसको हम कैपिटल जी से डिनोट करते हैं। ये भी हमारा एक क्या है भौतिक नियतांक ही है। इसकी भी वैल्यू हमारी जो है हर जगह सेम रहती है, सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंटू हमारा जो है टेन की पावर जो है minus eleven newton metre square पर किलोग्राम स्क्वायर होता है। अब इसके साथ हमारा एक और भौ-, एक और भौतिक नियतांक की बात करें तो हमारा एक एप्सिलॉन नॉट, जब हम कूलाम फोर्स पढ़ते हैं, जब ट्वेल्थ में आता है हमारा जो है दो आवेशों के बीच लगने वाला हमारा एक कूलाम फोर्स होता है, उसमें हमारा एप्सिलॉन नॉट क्या बताता है, हमारी जो है निर्वात की विद्युतशीलता बताती है, जिसकी वैल्यू हमारी जो है eight point eight five into ten की पावर जो है minus twelve newton metre square, newton metre square पर कूलाम स्क्वायर होता है। तो इसी तरीके से हमारा एक और भौतिक राशि आती है जो कि आप हमारा जो है भौतिक नियतांक आता है इलेक्ट्रॉन पर आवेश, जिसको हम ई से डिनोट करते हैं, इसका भी मान फिक्स होता है वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम के बराबर होता है।
तो बच्चों ये सारे हमारे क्या हैं, इसी तरीके से हमारी जो है भौतिक विज्ञान में बहुत सारे भौतिक नियतांक होते हैं जिनकी वैल्यू हमारी क्या होती है, नियत होती है। ये किसी कंडीशन में हमारे चेंज हो सकते हैं। जैसे एप्सिलॉन नॉट मैंने लिया, ये निर्वात की जो है सिर्फ विद्युतशीलता होगी। अगर माध्यम चेंज होगा तो अलग अलग माध्यम की विद्युतशीलता चेंज हो सकती है, लेकिन ये निर्वात की विद्युतशीलता हमारी फिक्स रहेगी। इलेक्ट्रॉन पे आवेश जितना है इतना ही रहेगा, ये कभी चेंज नहीं होगा। प्रकाश की चाल जो है हमारा निर्वात में, ये हमारा बेसिकली क्या है, निर्वात के लिए है। निर्वात या हवा में जो है हम इतनी मानते हैं, अलग माध्यम में आने के बाद थोड़ा वेरी करता है। तो बेसिकली भौतिक राशि हमारी क्या है कि जो प्रकृति में हर जगह पाई जाती है और समय के साथ परिवर्तित नहीं होती है। अब ये सारी राशियां जनरली कब आती है, ये सारी राशियां जब हम किसी जो है भौतिक भौतिकी विज्ञान में जो है अगर हम किसी जो है कंसेप्ट को पढ़ते हैं तो उसमें हम क्या करते हैं, जब हम कोई इक्वेशन बना रहे होते हैं तो देखते हैं कोई भौतिक राशि किन राशियों पे डिपेंड कर रही है, वहां पे एक हमारा प्रोपोर्शनल का जो है अनुक्रमानुपातिक चिन्ह आता है जिसको हम इससे डिनोट करते हैं। इसी को हटाने के लिए हमारा क्या होता है, एक भौतिक नियतांक हम जोड़ते हैं। इसको हटाने के लिए जो है अनुक्रमानुपातिक चिन्ह को बेटा हटाने के लिए तभी हम जो है यहाँ पे एक भौतिक नियतांक जोड़ते हैं। अगर इसके लिए अगर हम एग्जाम्पल लेना चाहें, आप इलेवेंथ में जो है ग्रेविटेशनल वाले चैप्टर में पढ़ेंगे या पढ़, पढ़े होंगे कि अगर दो द्रव्यमान जो है किसी यहाँ पे जो है किसी पर्टिकुलर डिस्टेंस पे रखा जाए, अगर मान लेते हैं दो द्रव्यमान यहाँ से एक दूसरे से जो है यहाँ पे आर दूरी पर रख दिया जाए और इनका हमारा द्रव्यमान m1 है और m2 है, तो न्यूटन के सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियम से जो है इन दोनों द्रव्यमानों के बीच जो लगने वाला हमारा बल होगा, इन दोनों द्रव्यमानों के बीच जो लगने वाला हमारा गुरुत्वाकर्षण बल होता है बेटा, न्यूटन ने क्या बताया था कि ये जो गुरुत्वाकर्षण बल है हमारा एफ जी, ये इन दोनों द्रव्यमानों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती होता है। हमें ये देखना है कि दोनों द्रव्यमानों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती है, न कि किसी एक द्रव्यमान के अनुक्रमानुपाती है। गुरुत्वाकर्षण बल दोनों द्रव्यमानों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती होता है और इसके बाद इन दोनों द्रव्यमानों के बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। अब जब हम दोनों को एक साथ मिला के लिखते हैं तो हमारा एफ जी क्या हो जाता है, हमारा यहाँ पे जो है इक्वल टू का साइन नहीं आएगा, अभी हमारा प्रोपोर्शनल रहेगा m one into m two divided by R square. तो अब हमारा इसके अनुक्रमानुपाती हो गया हमारा जो है गुरुत्वाकर्षण बल। अब हम क्या करते हैं, इसी अनुक्रमानुपातिक चिन्ह, ये जो हमारा अनुक्रमानुपातिक चिन्ह होता है इसी को हमें हटा के हमें समीकरण बनाना होता है, क्योंकि तभी तो हम यहाँ पे जो है गुरुत्वाकर्षण बल की वैल्यू निकाल पाएंगे। अब जब इसको हम हटाने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, कोई ऐसी भौतिक राशि लानी पड़ती है जो कि नियतांक हो, जो हमारी बदल नहीं रही हो। इसको हटाने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, एक भौतिक नियतांक लाना पड़ता है, एक ऐसी राशि लानी पड़ती है जो कि हमारी क्या हो, भौतिक नियतांक हो। अब न्यूटन ने जो है यहाँ पे अनुक्रमानुपातिक चिन्ह हटाने के लिए एक भौतिक राशि का इंट्रोड्यूस किया था, जो वही हमारा क्या होता है, सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक बोलते हैं।
उसको हम यहाँ पे कैपिटल जी से डिनोट करते हैं, M one into M two divided by हमारा क्या हो जाता है, आर स्क्वायर आ जाता है। तो यहाँ पे बेसिकली अब यहाँ पे जो कैपिटल जी आया है यही हमारा क्या है, एक तरीके से भौतिक नियतांक है। तो ये, तो यहाँ पे कैपिटल जी ही हमारा क्या है, एक तरीके से यही हमारा जो है यहाँ पे भौतिक नियतांक है। तो अब आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा कि हमारा भौतिक नियतांक का मतलब क्या होता है। यहाँ से हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। Okay, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।